हेलो इस वीडियो में हम सोल्ट एंड फिल्टर के बारे में डिटेल में जानेंगे अगर हमारी एक्सल सीट में कोई डिटा रेंडम में है और हम ये चाते हैं कि वही सारा data ascending order मतलब lowest to highest में arrange हो जाए या descending order मतलब highest to lowest में arrange हो जाए तो हम इसके लिए salt का use करेंगे और फिर उस data में filter का use करना सिखेंगे तो salt and filter को हम home tab के editing group यहाँ पे salt and filter है यहाँ से भी कर सकते है या इसी काम को हम यहाँ पे data time में जाके salt and filter group यहाँ से कर सकते हैं यह दिखो यहाँ पे salt A to Z यहाँ पे दिये गया है इसके बाद यहाँ पे निचे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे salt Z to A यहाँ पे दिया गया है इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे यही same काम हम यहां से home tab के editing group में जाके sort and filter यहां से भी कर सकते हैं तो यह जो sort and filter का काम है यह data type के sort and filter से भी same होगा और home tab के editing group से भी same होगा तो यह हमारी choice पे depend करेगा कि हमने काँ से करना है तो हम इसी काम को यहां से कर लेते हैं editing group से तो इसके लिए यहां पे sheet 1 पे click करेंगे यहां पे sort में हम यह सिखेंगे कि values को sort कैसे किया जाता है जैसे suppose करो यह name यहां पे दिए गए है यहां पे यह name लिखे हुआ है यह सभी name random में है अगर हम इनको ascending order में करना जाते हैं तो यह कैसे करेंगे इसको करने के लिए हम यहां पे name पे click करेंगे और इसके बाद यहां पे sort में जाएंगे और sort में जाने के बाद यहां पे हम sort a to z यहां पे click करेंगे तो यह देखो जितने भी यहां पे name है यहां पे यह ascending order में हो जाएंगे a to z इसमें हो जाएंगे अगर यही name हमने descending order में करने है जैसे bj यह सबसे उपर आए और यह आजे यह निच्छे चला जाए तो यह कैसे करेंगे इसको करने के लिए हम यहाँ पे sort में जाएंगे और sort में जाने के बाद sort z2a यहाँ पे click करेंगे तो यह देखो यह सबी name जो है यह sort हो जाएंगे z2a तो जब यह values change होती है तो यह automatic जितना भी data है यह साथ में change हो जाता है यह देखो सारा data यहाँ पे change हो गया है इसके बाद इसको undo करेंगे यह undo किया undo करने के बाद आगर हम numbers को करना जाते हैं तो numbers को भी हम sort कर सकते हैं जैसे यह number दिये गया है English के यह marks है नीचे जैसे English subject इसको sort करना है ascending में तो यह कैसे करेंगे यहाँ पे English पे क्लिक किया और यहाँ पे sort and filter पे गए a to z यह देखो lowest to highest value आ जाएगी यह देखो सबसे lowest value है इसके बाद यह सबसे highest जो है यह सबसे नीचे है अब अगर हम इसी value को उपर लाण जाते है तो हम के करेंगे sort में जाएंगे और z to a यहाँ पे क्लिक किया यह देखो highest value और यह सबसे नीचे lowest value आ जाएगी इसके बाद इसको undo किया undo करने के बाद इसके बाद हम यहाँ पे sort and filter यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आगला option है custom sort अगर यहाँ पे custom sort पे हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास यह dialogue box आ जाएगा इसमें दिया गया है add level delete level copy level option यह सारा यह इसमें दिया गया है जैसे यहाँ पे यह देखो add level यहाँ पे यह level नीचे add करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे यह label add हो जाएगा अगर इसको delete करना है तो यहाँ पे delete पे क्लिक करेंगे यह delete हो जाएगा अगर copy करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे यह copy हो जाएगा अगर इसको delete करना है यहाँ से delete हो जाएगा इसके बाद अगला है option tab तो option tab यह इसमें क्या होता है जैसे यह data इसको sort करना है यहाँ पर option आ जाएंगे यह देखो orientation डेटा को कैसे sort करना है sort top to bottom या left to right तो इसको हम यहाँ पर check करेंगे कि यह क्या होता है sort top to bottom क्या होता है और sort left to right किया होता है तो यहाँ पर इसको cancel किया इसको बंद किया यह दूसरी sheet पर click किया open करने के बाद यहाँ पर जाएंगे sort and filter में custom sort में जाएंगे custom sort में जाने के बाद यहाँ पर option tab यहाँ पर click करेंगे यहाँ पे क्लिक करने के बाद यह दो यहाँ पे option आ जाएंगे orientation में salt top to bottom तो salt top to bottom यह जो होता है यह top to bottom होता है जैसे ऐसे ही इसको salt किया जाए तो इसको बोला जाता है salt top to bottom तो पहले क्या करेंगे हम salt top to bottom करेंगे और इसके बाद second है salt left to right यह जो है left to right है यह यह जो है जब यह sort okay आएगा तो इसको बोले जाता है sort left to right यहाँ पर click किया यहाँ पर click करने के बाद okay पर click किया okay पर click करने के बाद अब देखो यहाँ पर sort by यहाँ पर दिया गया sort by यहाँ पर click करेंगे तो यहां पे क्लिक करने के बाद यहां पे आगे दिया गया है कि कॉलम B को करना है यह कॉलम C को करना है तो हमने कॉलम B यह देखो यह सारा जो है यह कॉलम B है इसको हमने सोल्ट करना है तो हम यहां पे कॉलम B पे क्लिक करेंगे यह column भी यहां पे आ जाएगा इसके बाद आगे दिया गया है cell value भी इसको sold करना है आगे cell color दिया गया है font color तो हमने cell value यह ली यह लेने के बाद यहां पे smallest to largest यह करना है कि शोटी value पहले आए उसके बाद बड़ी value आए ऐसे करना है तो यहां पे option है जैसे largest to smallest ये करना है तो हम smallest to largest ये क्लिक करेंगे यहां पे ये क्लिक करने के बाद OK पे क्लिक करेंगे तो OK पे क्लिक करने के बाद ये लिखो ये data जो है ये sort ओके यहां पे आ गया Custom Sold पे जाएंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे यहाँ पे Option पे जाएंगे Option पे जाने के वाद Sold Top to Bottom और यहाँ पे OK पे क्लिक किया यहाँ पे यह जो है B Column EC को रहने देंगे इसके वाद यह Value, Sell Value Value को Sold करना है इसके वाद यहाँ पे जो है largest value यह हमने उपर रखनी है तो यह जो second option है यहां पे click करेंगे largest to smallest यहां पे click किया यहां पे click करने के बाद ok पे click करेंगे तो जो सबसे बड़ी value होगी वो सबसे उपर आएगी और जो सबसे छोटी होगी वो सबसे नीचे यह लिखो ok पे click किया तो यह जो सबसे बड़ी value है यह सबसे उपर है और यह जो सबसे छोटी value है यह सबसे नीचे है इसके बाद आगर यह data जैसे यह नीचे लिए गया है इसको sort करना है तो यह कैसे करना है इसको यहां पे click करेंगे sort and filter option पे इसके बाद यहाँ पे custom sort पे जाएंगे इसके बाद option पे जाएंगे और यहाँ पे sort left to right यहाँ पे click किया, click करने के बाद ok पे click किया, ok पे click करने के बाद sort y यहाँ पे click करेंगे यहाँ पे click करने के बाद अब यह कौन सी row है, यह दिखनी है हमने, तो यह row है 8 यह 8 number की row इसको हमने sold करना है तो इसको sold करने के लिए हम यहाँ पे row 8 यहाँ पे select करेंगे इसको यह row 8 select की यहाँ पे row 8 आ गई cell value यहाँ पे cell value लिखी यही हमने sold करनी है इसके बाद largest to smallest इसका मतलब यह है कि जो सबसे बड़ी value है वो पहले आए और जो सबसे छोटी है यह last में आए तो हम यहाँ पे largest to smallest यह रखा यहाँ पे इसके बाद ok पे click किया तो यह रिखो सबसे बड़ी value यहाँ पे आगे इसके बाद उससे छोटी उसके बाद उससे छोटी उसके बाद उससे और सबसे छोटी value जो है यहाँ पर आ जाएगी इसके बाद sheet number one यहाँ पर जाएंगे यहाँ पर जाने के बाद फिर हम यहाँ पर salt and filter पर जाएंगे यहां पर जाने के बाद आगे है Custom Sort यहां पर क्लिक करेंगे इसके बाद है यहां पर आगे यहां पर चेक किया हुआ है यहां पर लिखा हुआ है My Data Has Header कि यह जो Data दिया गया है इसमें Header है यह देखो सीरिय नंबर, Name, English, Chemistry, Physics, Math, Computer Science और Total यह Header यहां पर लगा हुआ है तो अगर Header लगा हुआ है तो यहां पर Value Header की Show होगी यह देखो यह जितने भी आ रहे हैं जैसे सीरिय नंबर है, Name है, English है, Chemistry, Physics, Math, Computer Science यह Total तो यह Header लगा हुआ है तो जब हम Data को Sort करते हैं तो Data Header से Sort नहीं होता है वो Data निचे से Sort होता है जैसे Name इससे निचे जितना भी यह Name लिखे हुआ है यहां से Data Sort होगा तो अगर हम यहां पर इसको Uncheck कर दिते हैं यह देखो यहां पर Click किया इसको Uncheck कर दिया Uncheck करने के बाद जब हम इसको Data को Sort करेंगे तो यह देखो यह Header को भी साथ मिलेगा अब यह जैसे Series Number है, Name है, English है, Community है यह Data को Sort Second Row से नहीं करेगा यह First Row से Data को Sort करेगा क्योंकि अब हमने यहां पर इसको Header को आटा दिया है तो यह जो Header है यह A, B, C, D यह जो उपर है कॉलम यहां से लेगा तो इसको Check करने के लिए यह देखो Sort By जब हम यहां पर क्लिक करेंगे तो यहां पर A, B, C, D यह देखो सारे कॉलम यहां पर आ जाएंगे तो आने के बाद अब जब हम Data को Sort करेंगे तो यह Data यहां से Sort होगा उपर से Row First से यह Data Sort होगा तो हम क्या गरते हैं इसको Check की रहनी देती है यहां पर चेक करने के बाद आगे है यहां पर Column में Sort By तो Column में Sort By यहां पर हम More बटन पर क्लिक करेंगे यहां पर अब क्या Sort करना है हमने Name को Sort करना है यहां पर Name आ गया है Name आने के बाद Cell Value Sort On Cell Value यहां पर हम Option लेंगे जैसे Cell Color Color के इसाब से इसको Sort करना है तो यहां पर Cell Color पर क्लिक किया तो Cell Color आ गया ओडर में यहां पर दिये गया है color दिये गए हैं, यहां पे हमारे पास 3 color है, जैसे यह yellow है red है, green है, अब हम क्या चाहते हैं, हम यह चाहते हैं कि यह जो green color है यह सबसे उपर आए, तो हम क्या करेंगे, यहां पे green color पे यहां पे click करेंगे, यह देखो green color यहां पे आगया, अब on top अब यहां पे दो option है top में करना है कि bottom में करना है इसको green color को हमने top में रखना है यहां पे तो हम यहां पे करेंगे on top यहां पे click किया on top यहां पे आ जाएगा इसके बाद जब हम ok पे click करेंगे तो green color सबसे उपर आ जाएगा यह देखो इसको करने के लिए फिर हम यहाँ पे Salt and Filter पे जाएंगे Custom Salt पे जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे Salt by यहाँ पे Name यह Name ही है यहाँ इसको करना है हमने Name लिया, Order में यहाँ पे जाना है और यहाँ पे क्लिक करना है Red Red करने के बाद यहाँ पे Top है यहां पे करना है हमने bottom कि red जो है सबसे bottom में हमने निचे रखना है इसको तो on bottom किया और ok पे click किया तो यह दिखो जो red color में यहां पे name लिखे थे वो सबसे निचे यहां पे आ जाएंगे इसके बाद अगर इसको value के इस आपसे sort करना है यहां पे English subject पे click किया click करने के बाद यहां पे sort and filter पे click किया इसके बाद custom sort यहां पे हम column select करेंगे जैसे English यह लिए हमने यहां पे English लेने के बाद यहां पे दिया हुआ है जैसे sort on यहां पे click किया यहां पे value के इसाप से इसको sort करना है यहां पे cell value इसको select किया select करने के बाद यहां पे order में क्या करना है smallest to largest करना ही है यहां पे और भी option है largest to smallest यह करना है तो हमने क्या करना है smallest to largest यह करना है यहां पे click किया इसके बाद ok पे click किया तो यह देखो सबसे छोटी value जो है सबसे उपर है और सबसे बड़ी value सबसे नीचे है तो ये value के सबसे आ जाएगा green है ये सबसे उपर करने है और ये जो blue है ये सबसे नीचे करने है तो ये कैसे करेंगे इसको करने के लिए यहां पे click किया यहां पे click करने के बाद sort and filter यहां पे click किया इसके बाद custom sort यहां पे ग राएगा इसके बाद cell value तो यहां पे option लेंगे हम यह phone color यह cell value हमने कर लिया है cell color यह कर लिया है अब यह phone color यह करेंगे तो यहां पे phone color यहां पे click किया यहां पे click करने के बाद यह जो phone color यहां पे दिये गया है यह green हमने सबसे उपर रखने है तो ये दो color है अब green को सबसे उपर रखना है green को select किया select करने के बाद तो इसको top में रखना है top पे click किया ok पे click किया तो ये देखो तो ये देखो जो भी green color में हमने value लिखी थी वो सबसे top में आ गई और जो blue color में लिखी थी वो सबसे नीचे यहां पर आगी इसके वाद है Sold and Filter में Filter तो Filter को हम यहां से भी लगा सकते हैं यह देगो यहां पर क्लिक किया यह फिल्टर यहां पर लग जाएगा अगर इसको आटाना है फिर क्या करेंगे हम यहां पे Salt and Filter पर जाएगे और यहां पे filter पे फिर click करेंगे यह यहां से हट जाएगा filter को यहां पे हम keyword shortcut से भी open कर सकते हैं जैसे यहां पे हम click करेंगे keyword से ctrl shift और L यह देखो यह press किया press करने के बाद यह filter यहां पे लग जाएगा यह filter लग किया गया अगर keyword की shortcut की से इसको अटाना है तो कैसे करेंगे ctrl shift और L यह देखो प्रेस किया यह यहां से हट जाएगा इसके बाद हम यहां पे salt and filter पे जाएगे filter पे click किया तो यहां पे filter आ जाएगा आने के बाद हम क्या करेंगे यहां पे इस filter chemistry subject है इसके निचे यहां पे marks दिये गया है यहां पे filter पे हम click करेंगे click करने के बाद जैसे यह दिये गया है यहां पे number filter तो number filter यहां पे हम click करेंगे equal जो equal value है यह हमेचे यह filter हो के आए तो हम यहां पे equal पे click करेंगे equal पे click करने के बाद यहाँ पे हम यह More बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे जो Equal Value है जो 85 यहाँ पे हमने इसको क्लिक किया है 85 को यहाँ पे 85 आ जाएगा कि Equal Value जो है 85 के वो आए तो हम OK पे क्लिक करेंगे OK पे क्लिक करने के बाद यह देखो Commissioner Subject में जिसके Number 85 है वो यहाँ पे आ जाएंगे Equal Number यहाँ पे आ जाएंगे इसके बाद यहाँ पे फिर जाएंगे और जाने के बाद आगर हम यहाँ पे चाहते हैं Number Filter पे जाएंगे Does Not Equal जो की बरावर नहीं है यहाँ पे Does Not Equal यहाँ पे क्लिक किया और यहां पे क्लिक करने के बाद यहां पे more button पे क्लिक करेंगे और यहां पे 82 पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे तो यह देखो यहां पे 82 के equal यहां पे number नहीं है वो यहां पे आ जाएंगे इसके बाद फिर यहां पे क्लिक किया यहां पे क्लिक करने के बाद number filter और यहां पे greater than अब जो है यहां पे हम value वरेंगे कि इसके greater than value यह यहां पे आए यहां पे greater than पे क्लिक किया इसके बाद यहां पे आ जाएगा greater than तो greater than में कितने से उपर वाली value चाहिए पे click करने के बाद ये दिखो, ये जितनी भी यहां पे values आई हैं, ये 82 से ओपर वाली values हैं, तो ये filter होके यहां पे आ जाएगा, इसके बाद फिर यहां पे click करेंगे, और आगला है number filter में, greater than equal to, तो greater than equal to, यहां पे click करेंगे, तो क्या होगा, greater than or equal to, ये number आएंगे यहां पे, यहां पे more button पे click करेंगे, more button पे click करने के बाद, greater than or equal to value जैसे यहां पे 67 पे हमने यहां पे click किया, 67 पे click करने के बाद, ओके पे click किया, तो ये देखो, 67 एक तो यहां पे आ गई, और 67 से ओपर जितनी भी value है, ये भी यहां पे filter होके आगे, तो ये हो गया, इसके बाद अब कम value जो है, यहां पे condition हम लगाएंगे less than, यहां पे more button पे click किया, और less than, जैसे 55 से less than कितनी यहां पे values है, यहां पे 55 हमने यहां पे रखा, 55 इसके बाद ok पे click किया, तो ये देखो 55 से less than a की value है, जो कि यहां पे आगे filter होगे, इसके बाद फिर यहां पे click करेंगे, number filter और यहां पे less than equal to, जो कि less than equal to है, तो यहां पे click किया, अब less than equal to, यहां पे value कोई भी बरेंगे, यहां पे जैसे 55 लिया, ok पे click किया, ये देखो, less than equal to, 55 यहां पे value बरी थी, तो 55 और इससे कम 49 यहां पे आ जाएगी, इसके बाद यहां पे फिर click किया, इसके बाद आगे है between between मतलब beach वाली value कौन कौन सी है वो लेणी है between पए click किया यहाँ पए click करने के बाद greater than पहले greater than यहाँ पर भरेंगे 67 और यहाँ पे less than यहाँ पर हमने 85 किया और 67 और 85 के बीच में जो value है वो यहाँ पर आए okay पे click किया okay पे click करने के बाद यह लिखो 67 और 85 के बीच वाली जितनी भी value है यहां पे community subject में वो यहां पे आ जाएंगी इसके बाद यहां पे click किया click करने के बाद number filter यहां पे जाएंगे और यहां पे आ जाएगा top 10 कि top 10 यह value यहां पे आए तो top 10 नहीं हमें यहां पे चाहिए show top कितनी value चाहिए यहां यहां पे 3 इसके बाद OK पे click किया तो यह देखो top 3 value यहां पे community subject की यहां पे आ जाएंगी इसके बाद फिर यहां पे फिर्लिटर किया फिर्ल्टर करने के बाद यहां पे click किया अब जो है यहां पे above average यहां पे click करेंगे तो जिसकी above average है यहां पे आ जाएंगी तो यह लिकाँ above average वाले यहां पे आ जाएंगे इसके बाद अगला number format में below average यहां पे क्लिक किया यह below average वाले आ जाएंगे अगर हमें यह सारे चाहिए तो हम यहां पे जाएंगे और यह select all पे क्लिक किया ok पे क्लिक किया अब हम अपने choice के साब से यहां पर selection कर सकते हैं कि हमें कौन-कौन नहीं यहां पी चाहिए, जैसे यहां पर select all लिखा हुआ है, यहां पर click करेंगे, uncheck को जाएंगे सबी यह, uncheck को ने के बाद, अब हम अपने ढख से यहां पर list बनाएंगे, जैसे एक आज़े चाहिए, यहां प यहां पे list बनके आ जाएगी ok पे click किया तो ok पे click करने के बाद यह देखो mohit, ajay, bj, sahil इनकी list बनके यहां पे आ गी तो यह filter ok for values यहां पे आ जाएगी अब अगर हम यह filter लगा हुआ है इस filter में एक और filter हम यहां पे लगाना जाते हैं तो हम क्या करेंगे जैसे यह English subject है यहां पे हम click करेंगे filter पे और यहां पे इसको uncheck कर देंगे सभी को और यहां पे हमें कितनी value चाहिए दो value चाहिए एक तो चाहिए 85 वाली एक चाहिए 65 वाली यह दो चाहिए और ok पे click किया तो यह देखो दो value यहां पे आ जाएगी filter के ओपर filter यहां पे लग जाएगा तो इस तरह से हम यहां पे data को filter कर सकते हैं तो इस वीडियो में हमने salt and filter के बारे में जाना अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe my channel धन्यवाद